Exercise 12.2 का जो क्वेश्चन नंबर सेवन है, उसमें हमसे बोला गया है a kite in the shape of a square. एक काइट जो है वो स्क्वायर की शेप की है। अगर हम काइट की फिगर को देखते हैं तो जो ऊपर वाला पोर्शन है वो स्क्वायर पोर्शन है, ठीक है, और जो वो स्क्वायर पोर्शन है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ना, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट, ठीक है। विद अ डायगोनल 32 सेंटीमीटर, इसका जो डायगोनल है वो 32 सेंटीमीटर का है। देखिए इसमें दो डायगोनल हैं, एक तो ये और एक ये। अब ये दोनों के दोनों 32 32 सेंटीमीटर के ही होंगे। क्यों? क्योंकि जो स्क्वायर होता है उसके जो डायगोनल होते हैं वो दोनों के दोनों सेम लेंथ के होते हैं, ठीक है। आगे हमसे बोला गया है and an isosceles triangle of base 8 centimetre, और एक आइसोस्केल्स ट्राइंगल है जिसका बेस 8 सेंटीमीटर है and the sides 6 centimetre each, और जो बाकी जो दो साइड्स हैं वो 6 सेंटीमीटर की है। देखिए जो आइसोस्केल्स ट्राइंगल होता है वो वो ट्राइंगल होता है जिसकी टू साइड्स इक्वल होती हैं। तो इसका बेस 8 सेंटीमीटर है और बाकी जो दो साइड्स हैं 6 सेंटीमीटर है। जो थर्ड पार्ट है इसका वो ट्रायंगुलर है, ठीक है। तो आगे हमसे बोला गया है and the side 6 centimetre each is to be made of 3 different shades as shown in figure. जैसा कि हम फिगर में देख पा रहे हैं इनके तीन, तीन पार्ट्स बने हुए हैं। तो हमें आगे निकलवा रहा है how much paper of each shade has been used in it. तो हमसे यहाँ पे बोला गया है, हमसे यहाँ पे पूछा गया है फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट में इनमें जो है अलग-अलग पेपर यूज़ हुआ है, अलग-अलग शेड का पेपर यूज़ हुआ है। तो फर्स्ट पार्ट में कितना, अ, जो है अलग शेड का जो भी इसमें शेड लगाया गया उसका कितना पेपर यूज़ हुआ है, सेकंड वाले में कितना और थर्ड वाले में कितना। तो कुल मिला के बात यह है, अगर हम फर्स्ट वाले का एरिया निकाल लेते हैं तो जो इसमें पेपर यूज़ हुआ होगा वो आ जाएगा, जो सेकंड वाले का एरिया निकालेंगे तो इसका आ जाएगा और थर्ड वाले का निकालेंगे तो इसका आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं स्क्वायर पोर्शन के लिए, ठीक है। अब थोड़ा सा इसके बारे में मैं कुछ बता देता हूँ आपको, उसके बाद इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन शुरू करते हैं। देखिए अगर मैं बात करूँ तो मैंने अभी बताया है कि जो डायगोनल होते हैं स्क्वायर के वो इक्वल होते हैं, जो स्क्वायर के जो डायगोनल होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो जब ये 32 सेंटीमीटर है और ये तो ये भी 32 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो स्क्वायर के जो डायगोनल होते हैं ना वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट का मतलब आधे आधे पे कट करते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए ये 32 सेंटीमीटर, तो जहाँ पे ये कट कर रहे हैं तो इधर थर्टी सिक्सटीन बचा और इधर भी थर्-, 16 बचा। और अगर हम इस वाले की बात करें तो ये भी नीचे यहाँ से यहाँ तक का 16 बचा और यहाँ से यहाँ तक का भी ये 16 बचा। अगर पूरी लाइन की बात करनी है तो 32 ही रहेगी, और अगर हम आधी आधी की बात करते हैं जैसे यहाँ से यहाँ तक की है, यहाँ से यहाँ तक की, तो वो कितना हो जाएगा 16, क्योंकि ये जो स्क्वायर के जो डायगोनल होते हैं वो एक दूसरे को क्या कर क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। अब तीसरी बात क्या है, पहली बात तो ये है कि जो डायगोनल होते हैं स्क्वायर के वो इक्वल होते हैं, दूसरा डायगोनल जो होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं।
तीसरी बात यह है कि ये जो होते हैं एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट करते हैं। कहाँ पर कट करते हैं? 90 डिग्री पर कट करते हैं, ठीक है। तो अब इस हिसाब से अगर देखा जाए और इसको मैं नाम दे देता हूँ A B C and D और इसको मैंने ओ नाम दे दिया, तो आप एक चीज़ देखेंगे कि ए बी सी एक ट्रायंगल बनना है और आप लोगों को ये मालूम है कि अगर किसी ट्रायंगल का आपको हाइट मालूम हो और आपको बेस मालूम हो तो उसका एरिया आप half into base into height से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ ए बी सी पोर्शन की, जो फर्स्ट पोर्शन बन रहा है वो एक ट्रायंगल बनना है, और अगर मैं बात करूँ इसकी 90 डिग्री जब ये है तो ये हाइट कहलाएगी, ठीक है, और ये जो हो जाएगा इसका ए सी वो क्या हो जाएगा, बेस। तो अगर हम ए, ए बी सी में काम करते हैं तो इसका एरिया हम बड़ी आसानी के साथ निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें बेस भी मालूम है और परपेंडिकुलर भी हमें मालूम है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा ऊपर का 16 मैंने बताया अभी, क्योंकि ये बाइसेक्ट करेगा और ये पूरी की पूरी जो साइड हो जाएगी 32 ही रहेगी, ठीक है। दूसरी बात है कि इसमें क्या है, जितना एरिया फर्स्ट पार्ट का आएगा उतना ही एरिया बिल्कुल सेम सेकंड पार्ट का होगा, ठीक है। तो हम इस तरीके से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर सकते हैं। चलिए सॉल्यूशन में चलते हैं इसके। देखिए सॉल्यूशन में जब, सॉल्यूशन जब इसका करेंगे तो सबसे पहले हम जो है दोनों का एरिया जो होगा, area of A B C equal होगा area of A C D के, तो area of A C D, ठीक है, और इक्वल क्या बताया है मैंने, दोनों का जो एरिया है, चलिए इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, area of A B C निकाल लेते हैं। जब area of A B C आप निकालेंगे तो half into base, A B C की बात करें तो इसके लिए बेस कितना होगा ए सी, और जो इसका हाइट होगी वो कितनी हो जाएगी ओ बी। अब हाफ इंटू बेस यानी कि ए सी कितना है 32 और इंटू ओ बी कितना है हमारे पास 16, तो इससे कट जाएगा ये 16 टाइम, ठीक है। और तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 16 इंटू सिक्सटीन। तो अगर 16 और 16 की मल्टीप्लाई आप करते हैं तो 16 और 16 की मल्टीप्लाई आ जाती है आपकी 256, ठीक है। ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो एरिया आया ये ए बी सी का एरिया आया। अब जितना ए बी सी का एरिया होगा उतना ही तो ए सी डी का है, ठीक है। तो देखिए अगर यहाँ पर देखते हैं तो ए बी सी का जो एरिया आया 256 सेंटीमीटर स्क्वायर आया, तो जित-, जितना ए बी सी का एरिया होगा उतना ही ए सी डी यानी कि ए सी डी का भी उतना ही होगा, ठीक है। दोनों का एरिया इक्वल है तो हम लिख सकते हैं area of A B C equal area of, area of A C D equal कितना 256 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों जो पार्ट्स थे उनका एरिया आ चुका है। अब हम बात करेंगे जो थर्ड पार्ट है इसका, जो ट्रायंगल पोर्शन है, जो कि क्या है, जो एक ट्रायंगल पोर्शन है, इसके लिए हम बात करेंगे। और इसका एरिया तो आप लोगों को मालूम है, हेरोन फॉर्मूले से बड़ी आसानी के साथ निकाल सकते हैं। तो फोर third part. और थर्ड पार्ट आप लोगों को मालूम है क्या है, एक ट्रायंगल है। तो इसके लिए बात करेंगे तो ए कितना है हमारे पास एट सेंटीमीटर और बी कितना है सिक्स सेंटीमीटर और सी कितना है सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब अगर हम एस निकालते हैं तो A plus B plus C upon two, तो ए कितना आ जाएगा eight plus six plus six upon two और एट और सिक्स हो जाएंगे आपके फोर्टीन और एट ट्वेंटी और अपॉन टू हो जाएगा, कितना आ जाएंगे टेन आ जाएंगे। तो एस की वैल्यू आ गई आपके पास टेन सेंटीमीटर। और जब एस की वैल्यू आ चुकी है तो आप क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं। तो the area, the area of third part, तो थर्ड पार्ट जो था वो ट्राइंगल था, तो उसका एरिया निकालने के लिए हेरोन फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं, S into S minus A into S minus B और इंटू एस माइनस सी, ठीक है। तो एस जो है हमारे पास कितना है टेन, और ये टेन माइनस ए कितना था हमारे पास एट, और टेन और माइनस बी कितना था सिक्स, और टेन और माइनस बी कितना था सिक्स, और इस तरीके से टेन आ जाएगा यहाँ पे, टेन में से एट जाएगा तो टू बचेगा, मल्टीप्लाई ये फोर बचेंगे और यहाँ पे भी कितने बचेंगे फोर। अब इसके जब हम फैक्टर करेंगे तो टेन के फैक्टर टू इंटू फाइव होते हैं और ये इंटू टू ऐसे ही आ जाएगा, फोर, फोर इंटू फोर ऐसे ही लिख सकते हैं। फैक्टर करना चाहें तो टू इंटू टू करके लिख सकते थे। देखिए इस फोर में से जो है एक पूरा फोर बाहर आ जाएगा, ठीक है, इन दो में से एक दो बाहर आ जाएगा और रूट के अंदर कितना बच जाएगा फाइव। अब अगर हम आगे देखते हैं तो ये कितना आ जाएगा फोर, फोर टू जा eight under root five centimetre square. तो जो थर्ड पार्ट था उसका एरिया हमारे पास कितना आ चुका है eight under root five centimetre square. तो इस तरीके से जो है तीनों के तीनों जो है एरियाज हमारे पास आ चुके हैं, ठीक है।